उत्तर प्रदेश, रायबरेली, अमेठी। वर्षों से प्रधानमंत्री आवास के लिए तरस रही गरीब महिला। झोपड़ी में रहने को मजबूर और नहीं मिल रहा राशन। लॉकडाउन जैसी व्यवस्था और मैनेजमेंट में भी नहीं मिला पीड़ित को राशन। बात करते हैं रायबरेली जैस अमेठी, जनपद अमेठी के विकासखंड बहादुरपुर में इन दिनों समस्याओं की बाढ़ आ गई। गरीब वर्ग के लोगों की आजकल सुनने वाला कोई नहीं नजर आ रहा है। नाली, सड़क, राशन, प्रधानमंत्री आवास को लेकर दर्जनों ऐसी कई समस्याएं हैं जिनका निजात मिलना इस समय नामुमकिन है, नहीं मुश्किल ही लग रहा है। बताते चलें कि जिनकी पत्नी स्वर्गीय रामदयाल निवासी मौलवी कला मजरे बहादुरपुर बताती हैं कि मेरे पति का स्वर्गवास हुए लगभग 25 वर्ष बीत गए, लेकिन तब से लेकर आज तक मैं छप्पर के नीचे अपना जीवन यापन कर रही हूँ और मजबूर हूँ। पीड़ित ने बताया कि प्रधानमंत्री आवास के लिए कई बार अधिकारियों को बताया, लेकिन कोई भी सुनने को राजी नहीं। उन्होंने कहा कि मुझे सरकारी राशन भी कोटेदार भी मुहैया नहीं कराया, जिसमें से मैं भुखमरी के कगार पर आ गई हूँ। पूछने पर बताया कि दूसरे के घर पर मेहनत मजदूरी करके अपना पेट पालती हूँ और किसी तरह से अपना जीवन यापन करती हूँ। आप ये देख रहे हैं कि किस तरीके से इस युग में और इस सरकार में भी अगर ऐसा हो रहा है तो वही कहते अंधेर नगरी चौपट राजा, टके शेर भाजी टके शेर खाजा, और वही गांव में विकास जीरो और ग्राम प्रधान बनकर हीरो घूम रहे हैं। 25 वर्षों से पीड़ित दादी को, महिला को नहीं मिल रहा आवास और दर दर की ठोकरें खा रहे हैं और न्याय की गुहार लगा रही हैं। और हमारे संवाददाता से एक अहम जानकारी दिया कि प्रधान द्वारा नहीं दिया गया, मुझे सरकारी पेंशन भी नहीं मिली। पूछने पर आजकल आजकल कहते हुए पूरे 25 वर्ष बीत गए। आखिर इस सरकार में ये हो क्या रहा है, ये समझ नहीं आ रहा है, जनता के समझ के परे से बाहर है। और आइए देखते हैं अब दादी जी ने और पीड़ित महिला ने पत्रकार बंधुओं को क्या बताया।
आपका? जानकी।
हाँ
कौन से गाँव में रहती हैं आप?
यही गाँव में।
मौलवी कला?
हाँ।
अच्छा क्या समस्या है आपको?
अब जौन समस्या है साहब देख लीन जाए कि यह मुसीबत है कौनी तिना से रहत ही कौनी तिना से खात ही पहिरत ही कौनी तिना से रहत
आपको कॉलोनी अभी तक नहीं मिली।
नहीं।
कितने साल से आप इस छप्पर में रहती हैं?
पच्चीस साल हमारे आदमी के मरे होएगा पर माँ यही में बसर कर रहे।
हाँ। केवल इस छप्पर में आप बसर कर रही हैं।
हाँ।
प्रधान से या सेक्रेटरी महोदय से आपने बताया?
बतावा।
क्या बोले?
कहीं मिल जाए मिल जाए चलो लिख गए मिल जाए मिल जाए और चली आइन हियाँ कहूँ कुछ हुआ नहीं ना।
और आप क्या करती हैं? मैं खाना पकाना कैसे होता है?
खाना पकाना जौन कुछ दिना भर दौरी धूपी थी जौन पाई थी वही को बनाए खाए ली।
मतलब मेहनत मज़दूरी आप करती हैं।
हाँ।
और अभी तक आपको कॉलोनी नहीं मिली।
नहीं।